नमस्कार दोस्तों, ReEducation प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। हम लोग NCERT के अर्थशास्त्र पर चर्चा कर रहे हैं। इसके अंतर्गत हम लोग पालमपुर कहानी का एक लेक्चर अपलोड किया हुआ था। तो इस टॉपिक पर अभी तक जो अभ्यास के प्रश्न बनते हैं, आज के इस लेक्चर में हम लोग उसे कवर करने का प्रयास करेंगे। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो बेसिकली जो है पालमपुर गांव की जो है वो कहानी है। पालमपुर गांव की कहानी के संदर्भ में हम लोग चर्चा करेंगे। तो पहला सवाल इसमें हम लोग देखते हैं कि भारत की जनगणना के दौरान 10 वर्ष में एक बार प्रत्येक भारत का गांव का सर्वेक्षण किया जाता है। पालमपुर से संबंधित सूचनाओं के आधार पर निम्न तालिका को भरिए। जैसे अवस्थिति है, गांव का कुल क्षेत्रफल है, भूमि का उपयोग हेक्टेयर में होता है। इस तरीके से इन आधार पर जो है इसमें सुविधाएं बनानी है। जैसे अवस्थिति है तो वह एक ग्रामीण क्षेत्र में है जो कि रायगंज से 3 किलोमीटर की दूरी पर है और रायगंज एक छोटा सा कस्बा होता है। इसी तरीके से गांव का जो क्षेत्रफल है वो यहाँ पे जो है वो हेक्टेयर में जो है खेती की जाती है और यहाँ 450 घर का जो है पूर्वा है। इसका क्षेत्रफल जो है एक छोटे से गांव की तरह से जो है, जो कि कृषि पर आधारित है। भूमि का उपयोग जो है हेक्टेयर में किया जाता है और हेक्टेयर को ये बताया गया है कि 100 वर्ग मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल को जो है एक हेक्टेयर कहा जाता है और इसमें एक हेक्टेयर में 4 बीघे क्षेत्रफल होता है। भूमि सिंचित और असिंचित क्षेत्र की बात कही गई है तो ग्रामीण क्षेत्र के साथ साथ जो भारत में सिंचित क्षेत्र की बात है वो लगभग 40% क्षेत्रफल जो है सिंचित है और 60% जो क्षेत्रफल जो है वो असिंचित क्षेत्र में जो है आता है। तो इस तरीके से जो है हम लोग यहाँ सवालों को जो है हल करने के लिए जो है देखते हैं। शैक्षिक स्थिति, यहाँ पर प्राथमिक विद्यालय स्थापित है, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र स्थापित है, बाजार रायगंज है, बिजली की आपूर्ति वहाँ पर गांव में है, संचार की जो है सुविधा, यातायात की जो व्यवस्थाएं हैं यहाँ पे, निकटतम कस्बा जो है रायगंज था जो कि हम लोगों ने पढ़ा था। तो इस तरीके से सवालों को जो है और आ, कोई पाठ्यक्रम पे आधारित जो है विषय को पढ़ने के बाद उस पर आधारित सवालों को अगर हम लोग हल करते हैं तो एक बार चीज़ें रिवाइंड हो जाती हैं और प्रश्न के आधार पर उत्तर लिखने की क्षमता का विकास होता है। तो दूसरा सवाल हम इसी क्रम में देख लेते हैं कि खेती की आधुनिक विधियों के लिए अधिक आगतों की आवश्यकता होती है जिन्हें उद्योगों में विनिर्मित किया जाता है, क्या आप सहमत हैं? यहाँ पे दो सवाल है। एक तो पहला ही पार्ट है कि आधुनिक विधियों के लिए अधिक आगतों की आवश्यकता होती है। निश्चित तौर पर आधुनिक विधियों के अंतर्गत हम लोग आगतों की आवश्यकता होती थी जिसमें उन्नत किस्म के बीज प्रयोग में लाए जाते थे, निराई गुड़ाई के लिए जो है औजार का प्रयोग किया जाता है, मशीनों के लिए जो है सिंचाई के लिए जो है मशीनों का प्रयोग हम लोग करते हैं और इसी तरीके से जो है कीटनाशक और उर्वरक के जो है प्रयोग होते हैं जो कि आधुनिक विधियों के अंदर प्रयोग किए जाते हैं जिन्हें उद्योगों में विनिर्मित किया जाता है। उद्योगों में जैसे अगर हम इसके अंतर्गत देखें तो बीज है, कीटनाशक और उर्वरक है, तो कीटनाशक और उर्वरकों के लिए उद्योग स्थापित किए हैं कि जिनमें से जो कीटनाशक और उद्योग बनाए जाते हैं, और मशीन और औजार हैं जो कि लौह अयस्क के माध्यम से जो है उन्हें बनाया जाता है, इस्पात के माध्यम से बनाया जाता है। तो इसके लिए भी जो है उद्योगों की आवश्यकता होती है और उद्योगों में जो है इनसे जो है विनिर्माण किया जाता है। विनिर्मित का मतलब होता है कि किसी चीज़ का निर्माण किया जाए और पुनः जो है उसका प्रयोग जो है अन्य वस्तुओं के निर्माण में किया जाए, तो उसे विनिर्मित कहा जाता है। तो ये बात जो है सही है कि अधिक आवश्यकता भी होती है, ये सही है, और इनका उद्योगों में निर्मित होता है, ये भी सही है, दोनों ही बात यहाँ पर सही है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं कि पालमपुर में बिजली के प्रसार ने किसानों की किस प्रकार से मदद की। तो जाहिर सी बात है कि किसानों का जो मुख्य कार्य कृषि कार्य करना होता है, कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता होती है, वहाँ पे नलकूप स्थापित किए गए थे और ये नलकूप जो विद्युत से चालित थे। तो विद्युत से चालित होने के कारण आसानी से इनके खेत की जो है सिंचाई हो जाती थी, जिससे उत्पादन बढ़ता था, आय किसानों की जो बढ़ती थी। तो इस तरीके से सिंचाई के माध्यम से किसानों की जो है सहायता बिजली के द्वारा जो है किया जाता था। अगला सवाल है कि क्या सिंचित क्षेत्र को बढ़ाना महत्वपूर्ण है, क्यों? सिंचित क्षेत्र को बढ़ाना महत्वपूर्ण है। जैसा कि हम लोगों ने पाठ्य को पढ़ने के दौरान ये हमने देखा था कि भारत में अभी भी सिंचित क्षेत्रफल जो है वो 40 प्रतिशत है, यानी कि 60 प्रतिशत क्षेत्रफल जो है वर्षा पर आधारित है और वर्षा जो है अनिश्चित है, अनियमित है, मात्रा, क्षेत्रफल इत्यादि के आधार पर उसमें जो है मौसम के आधार पर उसमें जो है अंतर पाया जाता है। तो कई बार ऐसे होते हैं कि जब हम आवश्यकता होती तो उस समय सिंचाई के लिए जल उपलब्ध नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में उत्पादन प्रभावित होता है, क्योंकि जिस फसल को समय पर सिंचाई की आवश्यकता है और उसे पानी नहीं प्राप्त होता है, उसमें उसका उत्पादन प्रभावित होता है। तो ऐसी स्थिति में कि सिंचित क्षेत्र को बढ़ाना भारत के लिए महत्वपूर्ण है और ऐसा करके हम उत्पादन को बढ़ा सकते हैं, किसानों की आय को बढ़ा सकते हैं और इस तरीके से देश की अर्थव्यवस्था को सुधारने के साथ जो है राष्ट्रीय आय को भी हम बढ़ा सकते हैं। इन सभी आधारों पर सिंचित क्षेत्र को बढ़ाना महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला सवाल है कि पालमपुर के 450 परिवारों में भूमि के वितरण की एक सारणी बनाइए। सारणी बनाना है, जैसे यहाँ पे था कि वहाँ पे किसानों की स्थिति थी, कुछ बड़े किसान थे जिनके पास पाँच हेक्टेयर से ज़्यादा भूमि थी, कुछ थे दो से पाँच हेक्टेयर के आसपास भूमि थी, कुछ ऐसे थे जिनके पास जो है उससे भी जो है कम भूमि थी, तो वो सीमांत किसानों के अंतर्गत आते हैं। तो ये ध्यान में रखना है कि 80 ऐसे परिवार थे जो बड़े किसान थे जिनके पास ज़्यादा भूमि थी। उसके बाद जो है लगभग 180 के आसपास जो है वो मझोले किसान थे और इसी तरीके से 180 से 190 के आसपास या 200 कहा जाए तो ऐसे लोगों की संख्या थी जो सीमांत किसान थे, जिनके पास बहुत कम भूमि होती थी और इन भूमियों से जो है उन्हें अपनी आवश्यकता की जो है उपज प्राप्त नहीं हो पाती थी। अगला है कि पालमपुर में खेतिहर श्रमिकों की मजदूरी न्यूनतम कम क्यों है? यहाँ पर यह ध्यान में रखना होता कि ग्रामीण क्षेत्र में ज़्यादातर ऐसे परिवार थे जिनके पास भूमि का बहुत कम टुकड़ा था, तो ऐसी स्थिति में वो अपने आवश्यकता की पूर्ति के लिए जो दूसरे के खेतों में काम करते थे, तो उनके दूसरे के खेतों में काम करने की मजबूरी होती थी, या यूँ कहा जाए कि उन्हें अपने खेती में काम करने के लिए लोन की आवश्यकता होती है और लोन में ऐसी शर्तें बनाई जाती थीं कि उन्हें न्यूनतम मजदूरी पर दूसरे के खेतों में काम करने के लिए मजबूर होना पड़ता था। तो इस सवाल का उत्तर दो आयामी है। एक तो ये कि वो बड़े-बड़े किसानों से ऋण लेते थे जिनमें शर्त के रूप में कम मजदूरी पर काम करने के लिए उन्हें रखा जाता था, और दूसरा ये था कि ग्रामीण क्षेत्रों में भूमि कम थी लोगों के पास, तो मज-, जो है उनके पास बेरोजगारी थी और बेरोजगारी को दूर करने के लिए जो प्रतियोगिता होती थी और कम दाम पर ही जो है काम करने के लिए वो तो तैयार हो जाते थे। तो ये कारण जो है होते थे। अगला सवाल है कि अपने क्षेत्र में दो श्रमिकों से बात कीजिए, खेतों में काम करने वाले बिया बी निर्माण कार्य में लगे मजदूरों में से किसी को चुने, उन्हें कितनी मजदूरी मिलती है, उन्हें नगद पैसा मिलता है, वस्तु मिलता है, ये सारी चीज़ें। तो अगर हम देखें यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्रों में या पालमपुर के गांव के आधार पर इसका उत्तर देने का प्रयास करें तो वहाँ पे उनको नगद भी मिलते थे और वस्तुओं के रूप में भी उनको जो है पारिश्रमिक मिलता था। तो यहाँ पर दो तरीके के श्रमिकों की बात करी गई है, एक जो खेती में काम करने वाले लोग और दूसरा जो है विनिर्माण कार्य में जो है लगे हुए मजदूर। तो विनिर्माण का तात्पर्य वही है कि वो उद्योगों की जो है श्रेणी में जो है वो आते थे, जिनसे कोई जो है जैसे गेहूं है, गेहूं से जो है उत्पादन किया गया, गेहूं से पुनः जो है बिस्किट बना, आटा बनाया गया, आटे से पुनः बिस्किट बनाया गया। तो ये एक चरण है जिससे एक वस्तु से दूसरी वस्तु का बनाया जाना था और इसी क्रम में उसे विनिर्माण कहा जाता है। अगला सवाल हम लोग देखेंगे कि एक ही भूमि पर उत्पादन को बढ़ाने के कौन से तरीके हैं, समझाने के लिए उदाहरणों का प्रयोग कीजिए। एक ही भूमि पर उत्पादन बढ़ाने के लिए अलग-अलग कौन से तरीके हैं? जैसे एक तो हम लोगों ने बहुविध फसल प्रणाली देखा था, बहुविध फसल प्रणाली देखा था, और दूसरा देखा था कृषि की आधुनिक विधियों का प्रयोग। तो दोनों को हम लोग अलग-अलग करके देख लेते हैं। कृषि की आधुनिक विधियों में हम लोग उन्नत किस्म के बीज का प्रयोग करते थे, उर्वरक कीटनाशक का प्रयोग करते थे, सिंचाई के जो है साधनों का प्रयोग करते थे। तो इसके माध्यम से हम उत्पादन को जो है बढ़ा सकते हैं। दूसरा है बहुविध फसल प्रणाली। बहुविध फसल प्रणाली ये होती है कि अगर हम किसी खेत के जो है एक क्षेत्रफल में एक वर्ष में दो या दो से अधिक जो है फसलों का उत्पादन करते हैं तो उसे बहुविध फसल प्रणाली कहा जाता है। अगर हम किसी खेत में एक ही फसल का उत्पादन करेंगे तो कम उत्पादन होगा और दो या दो से अधिक करेंगे तो ज़्यादा उत्पादन होगा। तो ये भी जो है उत्पादन को बढ़ाने का जो एक तरीका है। जैसे किसी खेत में जो है गेहूं की खेती की जाती है, गेहूं की जो है कटाई अप्रैल के महीने में हो जाती है, उसके बाद उसमें हम जायद की फसलें जैसे उड़द या मूंग या इस तरीके से मक्के की खेती कर लेते हैं और उसके बाद जो है जुलाई के आसपास हम लोग उसमें धान की रोपाई कर देते हैं। तो यहाँ पर दो या दो से अधिक फसलों का उत्पादन किया जाता है और हम ज़्यादा फसल उगाएंगे तो निश्चित तौर पर हमारा उत्पादन बढ़ जाएगा। तो ये इसके जो है तरीके हो सकते हैं। अगला है कि एक हेक्टेयर भूमि के मालिक किसान के कार्य का ब्यौरा दीजिए। तो पालमपुर के आधार पर ही आप दे सकते हैं एक हेक्टेयर भूमि जो है एक छोटे किसान की श्रेणी में आएगा और छोटा किसान उसमें खेती भी करेगा, अपनी आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाएगा, तो वो उसके बाद जो है वो दूसरे के खेती में भी जो काम करेगा, वहाँ से पारिश्रमिक उसको कुछ मिलेगा, अपने जो है परिवार को जो है ध्यान में रखेगा। कुछ परिवारों का इसमें उदाहरण भी जो है दिया गया था जो अपने बच्चों को पढ़ाने का भी काम करते हैं। तो इन आधारों पर इसका उत्तर दिया जा सकता है। अगला है कि मझोले और जो बड़े कृषि से कैसे पूंजी प्राप्त करते हैं, वो छोटे किसानों से कैसे भिन्न है। हम लोगों ने यहाँ पर ये देखा था कि किसान जो है वो यहाँ पे दूसरे के यहाँ से ऋण लेता है। जैसे जो बड़े और मझोले किसान हैं उनके पास भूमि का क्षेत्रफल अधिक होता है तो वो दो तरीके से जो है लाभ कमाते हैं। एक तो उनका उपज जो होता है उसमें अतिरेक होता है। अतिरेक का मतलब खाने से जो बच जाता है खाद्यान्न, उसे अतिरेक कहा जाता है। तो ये अतिरेक खाद्यान्न को जो है वो बाहर बेचते थे और बेचने से आय प्राप्त होता है। दूसरा, वो उससे ऋण देते थे, ऋण से उनको ब्याज प्राप्त होता है, तो वो इस तरीके से भी जो है धन प्राप्त करते थे। तो कुल मिलाकर के जो है उपज और ब्याज से जो प्राप्त धन राशियाँ होती हैं उन दोनों तरीके से वो पूंजी प्राप्त करते हैं। और छोटे किसानों से कैसे भी नहीं, इनके पास भूमि का टुकड़ा अधिक होता है और छोटे किसानों के पास भूमि कम होती है। छोटे किसानों को ब्याज पर धन राशियाँ लेनी पड़ती हैं और बड़े किसान जो है ब्याज पर धनराशियाँ देते हैं। तो इस तरीके से दो महत्वपूर्ण आधार हैं जिनके आधार पर इनको अंतर जो है किया जा सकता है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं कि सविता को किन शर्तों पर तेजपाल सिंह ऋण से मिला है और क्या ब्याज की कम दर पर बैंक से कर्ज मिलने पर सविता की स्थिति अलग होती। अब यहाँ दो सवाल है। सविता को किन शर्तों पर, सविता जो है तीन हज़ार रुपये ऋण लेती है, जो कि इस पाठ्यक्रम में हम लोगों ने पहले ही चर्चा किया हुआ है, और उसे चौबीस प्रतिशत की दर पर जो है ब्याज मिलता है। चौबीस प्रतिशत एक बहुत बड़े जो है ब्याज दर होती है जिसपे किसी भी जो है व्यक्ति को बहुत ज़्यादा ब्याज देना पड़ता है। अब इसमें अगला प्रश्न है कि कम ब्याज दर पर अगर बैंक से कर्ज मिलता तो निश्चित तौर पर उसकी स्थिति इस तरीके से सुदृढ़ होती कि उसे जो है कम वापसी करना पड़ता तो उसके पास बचत अधिक होता और बचत अधिक होता तो अगली बार उसे ब्याज पर कम पैसे लेने पड़ते और कम ब्याज देना पड़ता। तो इस तरीके से स्थिति वहाँ पे भिन्न होती। अगला है कि अपने क्षेत्र के कुछ पुराने निवासियों से बात कीजिए और पिछले तीस वर्षों में सिंचाई और उत्पादन के तरीकों में हुए परिवर्तन पर संक्षिप्त रिपोर्ट। अगर हम पालमपुर के गांव को उदाहरण में ध्यान में लें तो ये कह सकते थे कि 1970 के दशक तक भारत में जो है गाँवों की स्थिति ऐसी थी कि सिंचाई के लिए परंपरागत साधनों पर निर्भर होते थे और यहाँ पर कुआं और रहट के माध्यम से सिंचाई की जाती थी। लेकिन सत्तर के दशक के बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पर नलकूप और विद्युत चालित मोटरों के माध्यम से सिंचाई की जाती है। सिंचाई के क्षेत्रफल में हम लोगों ने वृद्धि किया हुआ है। तो ये जो है परिवर्तन आए हैं। अगला सवाल तेरह नंबर का क्वेश्चन है कि आपके क्षेत्र में कौन कौन से गैर कृषि उत्पादन कार्य हो रहे हैं। हम लोगों ने जो आर्थिक गतिविधियों को कृषि गतिविधियाँ और गैर कृषि आर्थिक गतिविधियों में बांटा था। गैर कृषि आर्थिक गतिविधियों के अंतर्गत जो विनिर्माण क्षेत्र के अंतर्गत और सेवा क्षेत्र को शामिल किया जाता है। तो यहाँ पर अगर हम पालमपुर गांव को देखें तो यहाँ पर डेयरी उद्योग था, लघु विनिर्माण था और इसी तरीके से परिवहन की जो सुविधाएं थी। तो लघु विनिर्माण जो है और डेयरी ये जो है सेकेंडरी द्वितीय कार्य क्षेत्र में आते हैं और इसी तरीके से और जो है आपका परिवहन जो है वो सेवा क्षेत्र तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत जो आता है। तो इस तरीके से जो है आप गैर कृषि कार्य जो है यहाँ पर छोटे स्तर पर होते हैं। गाँव में अधिक गैर कार्य प्रारंभ करने के लिए क्या किया जा सकता है? गैर कार्य प्रारंभ करने के लिए जो है कुछ ऐसे उद्योगों की स्थापना की जा सकती है जिसमें पूंजी की आवश्यकता कम होती है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में ऐसे कोई व्यक्ति नहीं होते जो पूंजीपति हों, बहुत बड़े स्तर पर पूंजी को लगा सकें। ऐसे उद्योगों को लगाया जा सकता है जिनके कच्चे माल की आपूर्ति आसपास से हो सकती है, जिनकी आवश्यकता जो है या बने हुए माल की आपूर्ति आसपास के क्षेत्रों में जो की जा सकती है, या वहाँ पर कुछ सरकार के अनुदान के माध्यम से कुटीर उद्योग या जो है मझोले स्तर के उद्योगों को लगाया जा सकता है। हाँ। तो इस आधार पर जो है हम लोगों ने आज के इस लेसन में जो पालमपुर गांव की कहानी के वीडियो लेक्चर के जो बाद इस पर आधारित विभिन्न प्रकार के जो सवालों को हल किया। तो उम्मीद करता हूं कि इस तरीके के सवालों को हल करने के बाद जो है आपको काफ़ी कुछ समझ विकसित हुई होगी, जिससे कि आप कुछ पचास शब्द या सौ शब्द में अपने उत्तर को जो लिखने की क्षमता का विकास करेंगे। और ऐसे ही धीरे धीरे करके आपके अंदर इतनी क्षमता आ जाएगी कि आने वाले समय में जो है आप सौ से डेढ़ सौ शब्द और उसके बाद धीरे धीरे आप निबंध जैसे प्रश्न का भी उत्तर लिखने के लिए जो है सफल हो जाएंगे। तो आज के लेक्चर में बस हम लोग इतना ही। आगे अगले जो है लेक्चर में हम एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे और पुनः उस पर आधारित अभ्यास प्रश्न को भी देखेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।